तो हेलो एंड welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। आज हम लोग बात करने वाले हैं political science semester 3 का major paper 5, ठीक है, जिसमें आपका सब्जेक्ट है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। अब चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हो ऑल ओवर इंडिया में, अगर आपका सब्जेक्ट पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है तो डेफिनेटली आपके क्वेश्चन यहाँ से मैच करेंगे एकदम पक्का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। और आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो मायने नहीं रखता है, बस सब्जेक्ट हम यहाँ पे आपको देंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आप इतना कर लीजिए, डेफिनेटली आपका एग्जाम आराम से आप फर्स्ट डिवीजन कर जाइएगा। इतना क्वेश्चन आपको घर में बनाने हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले देखते हैं, ठीक है। और ये मैं सिलेबस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सिलेबस को ध्यान को रख कर बनाया हूँ। किसी का हो सकता है एमडीसी में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो, तो किसी का मेजर पेपर 4 में, तो किसी का 5 में, तो किसी का 6 में, ठीक है। ये भी थोड़ा चेंज हो सकता है। तो political science semester 3 public administration, इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, लोक प्रशासन का अर्थ बताइए एवं अनुशासन के रूप में लोक प्रशासन का उदय किस प्रकार हुआ स्पष्ट करें, ठीक है। जो लोग इंग्लिश में कंफर्टेबल है वो इंग्लिश को पढ़ लीजिएगा और इंग्लिश में आंसर कीजिएगा। Explain the meaning of public administration and explain how public administration merge as a discipline, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सार्वजनिक और निजी प्रशासन में अंतर स्पष्ट करना है। देखिए सार्वजनिक प्रशासन जो होता है ना, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, वो फायदा पे ध्यान नहीं देता बल्कि पब्लिक की सेवा पे ध्यान देता है। जबकि जो निजी प्रशासन होता है, ठीक है, प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन, वो अपना लाभ पे ध्यान देता है, अपना फायदा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे संगठन किसे कहते हैं, ठीक है, संगठन किसे कहते हैं, इसके सिद्धांत तथा आधार पर प्रकाश डालें। इंग्लिश में है कि throw light on the principle and basis of what is called an organisation. संगठन आपने नाम सुना होगा, बहुत सारा संगठन होता है, ठीक है, जैसे विश्व स्वास्थ्य संगठन हो गया, संयुक्त राष्ट्र संघ, वो भी एक प्रकार का संगठन है, ठीक है। छोटे छोटे संगठन होते हैं, बहुत सारे संगठन, महिला संगठन, ठीक है, तो बहुत सारा संगठन है, वो क्या है बात डिटेल में आपको लिखना है। अगला है हमारा यहाँ पे सुशासन का अर्थ, प्रक्रिया तथा महत्व को बताएं। देखिए गुड गवर्नेंस का आपने नाम सुना होगा, तो बताना है कि गुड गवर्नेंस क्या है, ठीक है, इसका प्रोसेस कैसा होता है और इसका इम्पोर्टेंस क्या है हमारे सोसाइटी में। नेक्स्ट अगला हमारा क्वेश्चन है, सार्वजनिक नीति और उसके क्रियान्वयन की प्रक्रिया का वर्णन करें, ठीक है। जो पब्लिक पॉलिसी हम लोग बनाते हैं कैसे बनता है वो चीज़ आपको यहाँ पे डिटेल में बताना है। जैसे किसी का पॉलिसी मान लीजिए हमें कोई जनसंख्या का पॉलिसी बना रहे हैं तो कैसे बनाएंगे वो चीज़ बताना है, ठीक है। तो किसी भी प्रकार की पॉलिसी को तैयार करने के लिए जितने स्टेप्स हैं वो लिखने हैं। छठा क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम एवं सामाजिक अंकेक्षण क्या है, ये बताना है। देखिए उपभोक्ताओं को बहुत सारे अधिकार दिया गया है, संरक्षण दिया गया है, उन सभी नियमों को, कानूनों को आपको जानना है। अगला हमारा क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम, ठीक है, क्या है तथा प्रशासन में नागरिकों की भूमिका को स्पष्ट करें। इंग्लिश में है कि what is the right to information act and explain the role of citizen in administration, ठीक है। सूचना का अधिकार अधिनियम क्या है ये बताना है सबसे पहले। RTI के बारे में कब लागू हुआ, कहाँ पे लागू हुआ, धीरे धीरे पूरे भारत में कैसे लागू हुआ, ठीक है, और वो नागरिकों को कैसे सुविधाएं प्रदान करता है। आगे देखते हैं तो हमारा अगला क्वेश्चन है, मैक्स वेबर के नौकरशाही सिद्धांत पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। इंग्लिश में है कि write a short note on Max Weber's, ठीक है, ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी के बारे में आपको बताना है कि मैक्स वेबर ने जो सिद्धांत दिया है वो कैसा है। अब देख लेते हैं हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि पूछा गया है, ठीक है, और ये आपका देख लेते हैं। तो यहाँ पे मेजर पेपर 5 का ही है, semester 3। यहाँ पे देखिए हमारा क्वेश्चन आता है, पहला क्वेश्चन क्या आता है, पहला क्वेश्चन 1 मार्क्स वाले। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, कैंची के दो फलकों का समान लोक प्रशासन दो फलकों वाला औजार है, किसने कहा था, ठीक है। तो ये किसने कहा था, देखिए ये जो कहा है इसका नाम है आपका लेविस मेरियम, एक बहुत फेमस लोक प्रशासन के क्षेत्र में वैज्ञानिक है, ठीक है। तो लेविस मेरियम ये कहे हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं, देखिए बहुत सारा सिद्धांत दिया गया है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से, जिसमें से एक सिद्धांत है आपका पोक, ठीक है। तो पोक जो सिद्धांत है ये किसके दृष्टिकोण, पोकोक सिद्धांत किसके दृष्टिकोण में दिया गया है, यानी कि इसके जो समर्थक हैं, रिसर्चर है, उनका नाम बताना है, ठीक है। तो देखिए इसका रिसर्चर का नाम है हेनरी फेयोल, ठीक है। हेनरी फेयोल ने इसका रिसर्च किया है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे, भारत में केंद्रीय बजट का निर्माण कहाँ होता है, ये चीज़ बताना है। इंग्लिश में है कि who formulated the central budget in India, ठीक है। तो फॉर्मुलेट कौन करता है, इसको करता है हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री। और अभी फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, तो SMT Nirmala Sitharaman ना। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक प्रशासन की प्रयोगशाला है, ठीक है। तो देखिए लेबोरेटरी कहा जाता है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, किसको, तो शासन के विभिन्न अंगों को, ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट ना।
आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पांचवा, इसमें पूछा गया है निम्न में से किस विद्वान को लोक प्रशासन का जनक माना जाता है। देखिए बहुत ही फेमस व्यक्ति है अमेरिकन वुड्रो विल्सन, इन्हें ही फादर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है और इनके प्रयासों से ही एक डिफरेंट क्षेत्र में इसका जगह मिल पाया एक अलग सब्जेक्ट के तौर पे। आगे देखते हैं तो अगला हमारा क्वेश्चन है नवीन लोक प्रशासन की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण सम्मेलन कौन सा है। ठीक है, तो जो नया लोक प्रशासन आया है इसमें सबसे महत्वपूर्ण सम्मेलन 1968 में हुआ था, वाशिंगटन सम्मेलन, जो कि अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में हुआ था। ठीक है, 1968 को। नेक्स्ट हम देखते हैं तो अगला क्वेश्चन है 1 मार्क्स में कि नेतृत्व का प्रमुख कार्य क्या होता है। देखिए जब भी हम लोग लीडरशिप करते हैं तो उसमें जो है हमको मैनेजिंग का भी ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है, गोल्स को भी ध्यान में रखना पड़ता है, गोल्स सेट करना पड़ता है कि कब किसको अचीव करना है, फिर जितने भी हम वर्क करते हैं उसको कंट्रोल करना पड़ता है, यानी कि ऑल ऑफ this इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। आगे देखते हैं नेक्स्ट, तो यहाँ पे हमारा एच नंबर क्वेश्चन आता है, लोक प्रशासन के अध्ययन में वैज्ञानिक उपबंध दृष्टिकोण था। ठीक है, तो यह किसने दिया था? तो ये दिया है दोस्तों FW riggs ने। ठीक है, FW riggs. आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, और ये अंतिम है 1 मार्क्स वाले, सॉरी इसके बाद और एक है क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गुण जो है नेतृत्व का नहीं है। देखिए नेतृत्व जब भी आप लीडरशिप करते हैं, लीड करते हैं, तो आपके अंदर बहुत सारे गुण होते हैं, जिसमें से आपका मतलब चालाक बन जाते हैं, यानी कि क्लेवर बन जाते हैं, दृढ़ इच्छा शक्ति रहता है, ठीक है, दूरदर्शिता रहता है आप में कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। लेकिन लाल फीताशाही एक गुण नहीं बल्कि एक अवगुण है। लाल फीताशाही मतलब किसी काम में देरी करना। सरकारी कामों में अक्सर जैसे हम लोग आवासीय जाति आय बनवाने दे दिए, इनकम सर्टिफिकेट बनवाने दे दिए, तो उसमें जो देरी होता है ना, लेट टाइम होता है, जितना समय है उससे तय सीमा में नहीं बनता है बल्कि लेट होता है, उसी को हम लोग रेड टेपिज्म कहा जाता है, यानी कि लाल फीताशाही। ठीक है, जितना समय है उतने समय में काम को कंप्लीट नहीं करके ज़्यादा समय लगाता है। अगला है हमारा प्रशासन पर नियंत्रण किसका होता है। तो देखिए जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन होता है उसमें एग्जीक्यूटिव का कंट्रोल होता है। प्रशासन पर नियंत्रण किसका होता है? एग्जीक्यूटिव का, यानी कि कार्यपालिका की। और कार्यपालिका कौन होते हैं? तो जितना भी सरकारी नौकरी करने वाला है ये सभी आपका कार्यपालिका है। ठीक है, गवर्नमेंट सर्वेंट जितने भी हैं वो सभी। अब देख लेते हैं 5 मार्क्स वाले क्वेश्चन। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि नवीन लोक प्रशासन की अवधारणा को स्पष्ट करें, explain the concept of new public administration. और फिर अगला हमारा क्वेश्चन है कि प्रशिक्षण के उद्देश्यों एवं प्रकारों पर एक नोट लिखना है। ठीक है, प्रशिक्षण क्या होता है, ट्रेनिंग, ठीक है, और कितने टाइप्स की ट्रेनिंग होते हैं, short term training, long term training.
फिर एक होता है ऑन जॉब ट्रेनिंग, एक होता है ओनली ट्रेनिंग, तो इस तरह से बताना है। फिर आपका है क्वेश्चन, प्रशासन पर न्यायिक नियंत्रण के विभिन्न साधनों का वर्णन करें, ठीक है। और आगे देखते हैं तो नेक्स्ट है हमारा नियंत्रण की सीमा का अर्थ बताना है, ठीक है। तो ये आपके 4 हैं जिसमें से किसी 2 को बनाना है, और वो जो 10 गो ऑब्जेक्टिव है अब तो 5 गो ऑब्जेक्टिव कर दिया गया है आजकल के एग्जाम में। चलिए, डिपेंड करता है आप किस यूनिवर्सिटी में है उसका पेपर कैसे सेट होता है, ये डिपेंड करता है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन सेम रहेगा। अब देखते हैं यहाँ पे 20 मार्क्स वाले क्वेश्चन, इसको आप जो है 15 मार्क्स वाला भी बोल सकते हैं या फिर 10 मार्क्स वाला भी बोल सकते हैं। आपके एग्जाम में जैसा आता है, जैसे कि झारखंड के मैक्सिमम एग्जाम में 15 मार्क्स वाला आता है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन है, लोक प्रशासन की परिभाषा दें तथा इसके क्षेत्र का वर्णन करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोक प्रशासन की परिभाषा और इसका क्षेत्र बताना है, ठीक है। Define public administration and discuss its scope. आगे देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे, लोक सेवाओं में भर्ती के विभिन्न पद्धतियों का आलोचनात्मक परीक्षण करें। देखिए जितना भी लोक सेवा होता है, जैसे कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि यूपीएससी, या फिर राज्य का जो पीसीएस होता है, ठीक है, इन सभी में जो लोक सेवाओं की भर्ती होती है इसके कौन कौन सा प्रोसेस होता है, पद्धति होता है, ये चीज़ बताना है, कमियों को निकालना है क्योंकि आलोचना बोला गया है, ठीक है। अगला हमारा है पद सोपान सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, इस प्रणाली के गुण और दोष क्या क्या हैं, ये दोनों बताने हैं। एक साइड गुण बताइएगा, एक साइड दोष बताइएगा। पांचवा क्वेश्चन है हमारा कि what is training, प्रशिक्षण क्या है और प्रशिक्षण के उद्देश्य क्या होते हैं, ट्रेनिंग के गोल्स क्या होते हैं, कितने प्रकार का ट्रेनिंग है, वही 5 मार्क्स वाला क्वेश्चन रिपीट हुआ। अगला है हमारा यहाँ पे एक अच्छे बजट के प्रमुख सिद्धांतों की व्याख्या करें, ठीक है। Explain the main principle of good budget. तो देखिए बजट जो तैयार होता है भारत में, ठीक है, इसका क्या क्या प्रोसेस होता है, ये सारी चीज़ें जानना है। गुप्त रखा जाता है बजट को पहले, फिर बाद में एक समय, निश्चित समय पे उसको प्रकट किया जाता है, ठीक है। अगला हमारा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण प्रणाली के विवेचना करना है कि जो प्रशासन पर विधायी नियंत्रण प्रणाली होता है, लेजिस्लेटिव कंट्रोल होता है, कैसे काम करता है। अक्सर इनमें विवाद भी हो जाता है, ठीक है। तो दोनों स्थितियों को बताना है कि अक्सर प्रशासक और नेता और अधिकारी लड़ जाते हैं आपस में, देखते होंगे धक्का मुक्की हो जाता है, लेथिया लेथी हो जाता है, ठीक है। तो सब चलता है भाई, भारत है। अगला है नवीन लोक प्रशासन के प्रमुख विशेषताओं और उसके विकास का वर्णन करें। जो हमारा नवीन लोक प्रशासन है इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है।
वेट यार, चलिए नींद लगने लगा अब हमको, खाना खाएंगे और सोएंगे। चलिए आप लोग को ये PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ये डेफिनेटली मोस्ट इंपॉर्टेंट PDF है, इतना आप लोग कर लीजिएगा एग्जाम से पहले, जितना क्वेश्चन दिया गया है इन सभी को घर में सॉल्व कर लीजिएगा। अगर आपके पास गेस पेपर नहीं है तो इंटरनेट से सभी क्वेश्चन को सर्च कर करके पढ़ लीजिएगा, और हो सके तो नोट भी कर लीजिएगा प्रत्येक क्वेश्चन को कॉपी में, आंसर, क्वेश्चन और आंसर दोनों, ठीक है। तो आंसर आपको गूगल से फाइंड आउट करना है, और PDF इसका मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। अगर आपका कोई दोस्त हो जो एग्जाम दे रहा है तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बाकी ग्रेजुएशन का सभी वीडियो मैं धीरे धीरे करके अपलोड कर दूंगा, ठीक है। बहुत सारा अपलोड है, सर्च मारिएगा तो मिल भी जाएगा। बाय बाय। 12.5 मिनट हो गया यार।